अभी हम पवित्र शास्त्र में चलते हैं। मेरा मतलब पवित्र शास्त्र को खोलते हैं। पवित्र शास्त्र में से कुछ हम अध्ययन करने की आज कोशिश करेंगे और आज मैं ज़्यादा समय नहीं बोलूँगा, आपको ज़्यादा समय नहीं बिठा के रखूँगा, लेकिन इतना कहूँगा कि आपके पास अगर नोटबुक्स हैं तो उसे निकाल लीजिए और पेन्स या पेंसिल से तो निकाल लीजिए। अगर आप बुक्स में नहीं लिखते, अपने डिवाइसेस में लिखते तो अपने डिवाइसेस को तैयार रखिए। कुछ ज़रूरी बातें मैं आपको बताऊंगा और ये उन लोगों के लिए है जिन्होंने यीशु मसीह के उस महान बलिदान को ग्रहण किया है, जिन्होंने यानी विश्वास किया है कि वो पापी थे और यीशु मसीह, मैं ये मैं पापी थे इसलिए कहता हूँ क्योंकि जब आपने विश्वास किया आप पापी ना रहे। ये पवित्र शास्त्र में लिखा है, बाइबल में लिखा है। आपको मैं बता भी चुका हूँ कि यीशु मसीह में विश्वास करने तक, यानी इस, इस सत्य को ग्रहण करने तक सभी मनुष्य पापी है। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आप कहाँ के रहने वाले हो, आप कौन सी भाषा बोलते हो, कितना आप पढ़े लिखे हैं, कितना धन आपके पास है, इस इन बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता। जब तक उस महत्वपूर्ण काम को जो यीशु मसीह ने मानव जाति के लिए किया है एक इंसान विश्वास नहीं करता, तब तक उसके आ, मैं अक्सर कहता हूँ उसके गले में लटका रहता है एक बड़ा सा लेबल जिसमें लिखा होता है कि पापी। लेकिन जिस समय एक इंसान, एक व्यक्ति उस सत्य पर विश्वास करता है कि वो पापी था और यीशु मसीह ने उसको पाप से छुड़ाने के लिए क्रूस पर अपना जीवन दिया, उस समय उसके गले से वो लेबल हट जाता है, यानी उस लेबल में कुछ और लिखा जाता और कुछ लिखा जाता है। और पवित्र शास्त्र में लिखा है कि उसके नाम पे लिखा जाता है कि अब वो संत है, यानी अब वो पवित्र है। पहले क्या था? पापी। ये बात जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये उन लोगों के लिए है जिन्होंने उस सत्य पर विश्वास किया, यानी यीशु मसीह के उस बलिदान को मान लिया, विश्वास किया और विश्वास करने के द्वारा संत बन गया है, यानी पवित्र बन गया है। आपसे मैं बात कर रहा हूँ और आपसे भी बात कर रहा हूँ जिन्होंने अभी तक नहीं माना, जो अभी सोच रहे हैं। आपको मैं बता रहा हूँ कि भविष्य में क्या हो सकता है आपके लिए। और वो भविष्य से मेरा मतलब उस पल से जिस पल आप उस बात को विश्वास करेंगे, उस समय के बाद आपके जीवन में क्या हो सकता है या आपका जीवन कैसा रहेगा, वो मैं बताने जा रहा हूँ। तो भविष्य में आपको थोड़ा सा दिखा रहा हूँ और जिन्होंने विश्वास किया आपको वर्तमान की बात बता रहा हूँ, ताकि आपके जीवन में आप इस सत्य के द्वारा सारी बातों का सामना कर सकेंगे।
तो चलते हैं हम रोमियो की पत्री में। रोमियो की पत्री का आठवां अध्याय में चलते हैं। पवित्र शास्त्र में नया नियम में एक पुस्तक है जिसका नाम है रोमियो। रोमियो की पत्री का आठवां अध्याय में, इंग्लिश में रोमन्स चैप्टर एट। कुछ लोगों ने रिक्वेस्ट किया है कि अंग्रेज़ी में भी बोला करो किताबों का नाम, क्योंकि वो इंग्लिश बाइबल यूज़ करते हैं, तो आपकी सुविधा के लिए बता रहा हूँ रोमन्स चैप्टर एट। इस अध्याय में, इस आठवां अध्याय में परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह उन लोगों से बात करता है जिन्होंने परमेश्वर के उस महान बलिदान को स्वीकार किया, ग्रहण किया, मान लिया, विश्वास किया, जैसे भी आप इसको कहना चाहें। और परमेश्वर की एक खासियत है, कभी-कभी परमेश्वर अपनी बात को अपने बच्चों के सामने, आपको ये बात मालूम है ना कि जितनों ने विश्वास किया वो अब परमेश्वर की केवल सृष्टि नहीं, परमेश्वर की संतान है, बच्चे हैं। ये दर्जा सबको नहीं मिलता और ये हम कमा भी नहीं सकते। पिछले हफ्ते मैंने आपको बताया था, हम अपने अच्छे कामों से या अपनी भक्ति से कमा नहीं सकते, ये परमेश्वर देता है उन सबको जिन्होंने इस बात पर विश्वास किया। इसलिए परमेश्वर अपने प्यारे बच्चों से बात करता है और कभी-कभी प्यारे बच्चों से बात करते हुए परमेश्वर सवाल पूछता है। और परमेश्वर जब सवाल पूछता है तो हमारे कान जो है, दोनों कान खड़े हो जाना चाहिए, क्योंकि परमेश्वर के सवाल हमेशा गहरे होते हैं और कभी-कभी उन, उन सवालों में जवाब होता है। यानी परमेश्वर सवाल पूछने के बाद जवाब नहीं देता, क्योंकि उसी सवाल में ही जवाब है। इसलिए ध्यान से सुनने की और ध्यान से पढ़ने की जरूरत है। वैसे भी आप जानते हैं, जब आप पवित्र शास्त्र पढ़ते हैं तो पवित्र आत्मा परमेश्वर आपसे बात करता है। तो देखिए, देखते हैं इसका बत्तीसवां पद में, वर्स थर्टी टू, उसको हम पढ़ने जा रहे हैं, लेकिन हम इकतीसवें पद को भी पढ़ेंगे क्योंकि वो दोनों एक साथ है। ये सवाल, दो सवाल अलग-अलग नहीं है, एक ही सवाल है, दो अलग-अलग रीति से आपको बताया जा रहा है। या हम कह सकते हैं इकतीसवां पद जो है बत्तीसवां पद का, अ, पद, पद का परिचय दे रहा है, इंट्रोडक्शन है। अतः हम इन बातों के विषय में क्या कहें? यदि परमेश्वर हमारी ओर है तो हमारा विरोधी कौन हो सकता है? जिसने अपने निज पुत्र को भी नहीं रख छोड़ा, परंतु उससे हम सबके लिए दे दिया, वे उसके साथ हमें और भी सब कुछ क्यों ना देगा? ये सवाल है परमेश्वर की ओर से अपने बच्चों से, और हर एक बच्चे को आपको बुरा तो नहीं लगता ना, मैं कहता हूँ कि हर एक बच्चे को बच्चे, हम है परमेश्वर के बच्चे, और ये हकीकत है, और ये समझ में आता तो बहुत आसान हो जाता है। सुन के कई बार अच्छा नहीं लगता कि हम बच्चे नहीं, हम बड़े हैं, लेकिन परमेश्वर हमें बच्चा कह के पुकारता है। तो परमेश्वर अपने बच्चों से पूछता है, पूछता है, यानी मुझसे पूछता है, आपसे भी पूछता है ये सवाल, और इसमें जवाब है। अगर इसका जवाब हमें समझ आता है तो ज़िंदगी बहुत आसान हो जाती है। जबकि परमेश्वर हमारी ओर है, यहाँ में लिखा है यदि, इस यदि शब्द को अगर आप मूल भाषा में जाते हैं, यूनानी में जाते हैं, तो उसमें लिखा है कि जबकि, यानी since God is for us, क्योंकि परमेश्वर हमारी ओर है, तो हमारा विरोधी कौन हो सकता है? आपको सोचना चाहिए, जवाब आपको मिल जाना चाहिए इस पर विचार करने से। सबसे पहले परमेश्वर अपना व्यक्तित्व जो है अपने बच्चों को बताना चाहता है। परमेश्वर का व्यक्तित्व, परमेश्वर का हम कह सकते हैं पर्सनालिटी, परमेश्वर का नेचर, स्वभाव, ये पहचानना बहुत ज़रूरी है। इसलिए पवित्र शास्त्र में एक जगह पे लिखा है उन लोगों के लिए जो परमेश्वर के बच्चे हैं, परमेश्वर के संतान है, कि हमारा कर्तव्य है, और ये आपको मिलेगा दूसरा पतरस तीन का नौ, सेकंड पीटर थ्री नाइन, आप बाद में देख सकते हैं। उसमें लिखा है कि हमारा कर्तव्य है, एक बार यीशु मसीह के संतान होने के बाद, या, यानी परमेश्वर के घराने के सदस्य होने के बाद, इन बातों को ध्यान से सुनिए, परमेश्वर के घराने के सदस्य, इसका मतलब यीशु मसीह पर विश्वास करने से पहले हम सृष्टि जरूर थे, लेकिन परमेश्वर के घराने में नहीं थे, घर के बाहर थे। जैसे ही हम विश्वास कर लेते हैं, हम घर के अंदर आ जाते हैं, परमेश्वर के घराने के बन जाते हैं। हमारा और परमेश्वर के साथ एक नया रिश्ता बन जाता है, एक अटूट रिश्ता, एक ऐसा रिश्ता जिसको कोई तोड़ नहीं सकता। परमेश्वर भी नहीं तोड़ सकता, ना हम तोड़ सकते हैं, ना कोई इंसान आके तोड़ सकता है, कोई दुष्ट आत्मा आके नहीं तोड़ सकता। वो अटूट रिश्ता बन जाता है। हम परमेश्वर के संतान कहलाते हैं, परमेश्वर के घराने के सदस्य बन जाते हैं। तो मैं उन लोगों के फायदे के लिए कह रहा हूँ जो लंबे समय से प्रभु यीशु मसीह में, और मैं उन लोगों के भी फायदा के लिए कह रहा हूँ जो अभी नए हैं, अभी कुछ समय पहले, कुछ हफ्तों या महीनों पहले प्रभु यीशु मसीह के उस बलिदान पर विश्वास करके परमेश्वर के घराने के सदस्य बन गए हैं। यानी दोनों के लिए ये फ़ायदेमंद है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अभी तो मैंने सिर्फ शुरू किया है, बताया नहीं क्या है, और हम कोशिश करेंगे कि पवित्र आत्मा की सहायता से हम जान सके कि परमेश्वर का जो व्यक्तित्व है वो क्या है, परमेश्वर का नेचर क्या है, परमेश्वर का स्वभाव, हिज कैरेक्टर या हिज कैरेक्टरिस्टिक्स, हम इसको देख, उसको देखने की हम कोशिश करते हैं। जिसने यानी पिता ने अपने निज पुत्र को भी नहीं रख छोड़ा, परंतु उसे हम सबके लिए दे दिया, वे उसके साथ हमें और सब कुछ क्यों ना देगा। हर एक बच्चे को, हर एक व्यक्ति को जो यीशु मसीह पर विश्वास करता है, ये बात अच्छी तरह से हृदय में मालूम होना चाहिए कि जिस परमेश्वर ने, जिस पिता ने हमसे इतना प्रेम किया, हमसे मतलब सिर्फ आपसे और मुझसे नहीं, पूरी मानव जाति से, लेकिन सबने उसका फायदा नहीं उठाया, इसलिए मैं कह रहा हूं कि हमसे, हमसे इतना प्रेम किया कि स्वयं परमेश्वर का पुत्र यीशु मसीह मनुष्य बनकर इस पृथ्वी में आया, क्रूस पर अपना लहू बहाया, यानी अपना जीवन निछावर कर दिया मेरे लिए और आपके लिए। वो परमेश्वर बाकी वस्तुएं, बाकी जो कुछ भी हमें इस जीवन में चाहिए, मैं इस जीवन क्यों कह रहा हूं, लिख लीजिए, क्योंकि इसके बाद एक जीवन है। तो हर श-, बात जो मैं आपको कहता हूं उस, उसमें गहराई है, इसलिए ध्यान से सुनिए और अपने मनों में या अपने नोटबुक्स में लिख लीजिए। नोटबुक में लिखने के बाद ध्यान रखना, कभी-कभी खोल के पढ़ लेना ताकि आपको फायदा मिले। सिर्फ नोटबुक में लिख के बंद करेंगे तो कोई फायदा नहीं होगा। इसलिए इस जीवन में अनंत जीवन की बात परमेश्वर आपको ज़्यादा नहीं बताता, क्योंकि अनंत जीवन में आप परमेश्वर के संग रहेंगे, आपको आप संभले रहेंगे, आपको कुछ ज़्यादा कुछ बताने की ज़रूरत नहीं होगी। इस जीवन में कैसे रहना है, इस जीवन में संभल के रहना है, परमेश्वर के साथ साथ रहना है। और इस जीवन में हमें मालूम होना चाहिए कि जिस परमेश्वर ने मुझसे इतना प्रेम किया कि मेरा जन्म होने से पहले परमेश्वर ने मेरे लिए एक ऐसा काम किया जिसका मैं बयान नहीं कर सकता, जो समझ से परे है, क्योंकि मैं जन्म लिया पाप में और मुझे पाप से छुड़ाने के लिए मेरे जन्म होने से पहले ही परमेश्वर ने वो काम कर डाला। और सिर्फ इतना कहा, इतना कहा कि मैंने जो काम किया है उस पर विश्वास कर लो तो मेरी संतान बन जाओगे और फिर मेरे साथ रहोगे और यहाँ पर जीवन खत्म होने के बाद अनंत जीवन में जाओगे। और इतना ही नहीं, परमेश्वर कहता है कि जब मैंने इतना किया है तुम्हारे लिए तो क्या इस जीवन में तुम्हारे लिए बाकी सब कुछ भी नहीं करूंगा? और ये सवाल पूछ रहा है आपसे, मुझसे पूछ रहा है, और मु-, मेरे पास और आपके पास इसका जवाब होना चाहिए। हमारे हृदय में हमें मालूम होना चाहिए। मैं जब विश्वास में नया था तो एक गीत सुना करता था। उन दिनों में जो गीत लिखे जाते थे वो बहुत गहराई रखने वाले गीत होते थे, क्योंकि मैं समझता हूँ कि परमेश्वर से प्रेरणा पाकर पवित्र शास्त्र के अनुसार उस समय लोग गीत लिखते थे, इसलिए उन गीतों में परमेश्वर का सत्य हमें मिलता था। एक गीत था कि मुझे मालूम है, मुझे यकीनन मालूम है कि मेरी हानि के लिए मेरा परमेश्वर कुछ भी नहीं करेगा। ये सॉन्ग हिंदी में नहीं था, मैं अनुवाद करके बोल रहा हूँ आपको। और अगर वो मेरी पिटाई भी करता है तो मुझे मालूम है कि वो मुझे प्यार करता है। सोचिए इस बारे में। इसलिए मैं शुरुआत से एक बात पर कन्विंस रहा हूँ और आज भी वो, मैं वो गीत गाता हूँ, क्योंकि मुझे मालूम है मेरा परमेश्वर मेरे हानि के लिए कुछ भी नहीं करेगा। और कभी-कभी मुझे ऐसा लगता है कि मेरी पिटाई हो रही है, तभी मुझे मालूम है कि वो मुझे प्यार करता है। और ये बात पवित्र शास्त्र में है, नया नियम में है, इब्रानियों की पत्री में, अध्याय मुझे अभी याद नहीं है, शायद बारह में है, देख लीजिए। उसमें लिखा है कि परमेश्वर जिसको प्यार करता है उसकी ताड़ना भी करता है। अगर वो ताड़ना करता है तो मुझे हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस है कि वो मुझे प्यार करता है, लेकिन मैं वो मेरे हानि के लिए कुछ भी नहीं करेगा। जैसे अभी हमने एक गीत में गाया ना कि मैंने तो तुम्हें तुम्हारा चित्र जो है अपने हथेली पे खोद रखा है। परमेश्वर को परमेश्वर को अपने हाथ की हथेली पे खोद के रखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हम मनुष्य को समझाने के लिए मैं कभी-कभी आपको बताता ना कि परमेश्वर हमारी भाषा में हमसे बात करता है। अगर परमेश्वर स्वर्गीय भाषा में बाइबल लिख, बाइबल लिखवाई होती तो हमें समझ नहीं आता। इसलिए हमारी इस भूमि, अर्थ, पृथ्वी की भाषा में परमेश्वर हमें समझाता है कि मैंने हाथ पे, हथेली पे तुम्हारा चित्र खोद रखा है ताकि मैं जब भी हथेली की ओर देखूँ तुम दिखाई दो। कितनी खूबसूरत बात है। परमेश्वर ने यह नहीं कहा कि मैंने अपने बाजू में तुम्हारा तस्वीर बना रखा है। सोचिए इस बारे में, अगर परमेश्वर ने अपने बाजू में आपका तस्वीर खोद रखा होता तो शर्ट पहनने के बाद दिखाई नहीं देता ना। इंसान की भाषा में बोल रहा हूं मैं, मानव की भाषा में बोल रहा हूं। इसलिए परमेश्वर ने कहा कि ताकि हमारे मन में ये बात ना रहे कि परमेश्वर को दिखाई देता होगा अगर शर्ट पहनने के बाद, ओके, हथेली पे दिखाई देता है। परमेश्वर मनुष्य की भाषा में बात करता है ताकि मनुष्य को बात समझ आए। मैं आपको ये नहीं बता रहा कि परमेश्वर शर्ट पहनता है, मैं आपको बता रहा हूँ हमारी भाषा में हमें आसानी से समझ समझाने के लिए और हमारे मन में कोई शक ना रहे, कोई फालतू के सवाल ना रहे। जैसे कभी-कभी लोग पूछते ना कि अच्छा फिर परमेश्वर अगर शर्ट पहनता हो तो ओके बात खत्म, यहाँ पर है, यहाँ पर है, हथेली पे दिखाई देता है।
हमें मालूम होना चाहिए विश्वासियों को, बच्चों को, कि हमारा पिता जिसने हमारे लिए इतना सब कुछ किया, वो बाकी सब कुछ क्यों ना करेगा। और ये मुझे व्यक्तिगत तौर पर मालूम हो जाना चाहिए और आपको मालूम होना चाहिए। सहायता के लिए आपके पास पवित्र शास्त्र है और एक महत्वपूर्ण शिक्षक, अध्यापक है जिसका नाम है पवित्र आत्मा, परमेश्वर का अपना आत्मा। इन दोनों की सहायता से आपके हृदय में आपको मालूम होना चाहिए ताकि आप इस जिंदगी में, इस जीवन में, जो कि थोड़ा सा लंबा है, 120 साल तक है मैक्सिमम, उसके बाद आनंद जीवन शुरू होता है हमारे लिए। इस 120 साल की ज़िंदगी में हमें काफ़ी उतार चढ़ाव से निकलना पड़ता है। उस समय हमें अगर ये सच्चाई मालूम हो कि परमेश्वर सब कुछ हमारे लिए करेगा तो ज़िंदगी थोड़ी सी आसान हो जाती है। टेंशन और चिंता हमें रखने की ज़रूरत नहीं होगी। पवित्र शास्त्र में से मैं आपको एक उदाहरण दे, दो उदाहरण देता हूँ, दो से कंफर्म हो जाएगा आपके लिए। लूका का सुसमाचार में, गॉस्पेल ऑफ लूक, आप चाहे तो खोल के देख सकते हैं, उसका 19वां अध्याय में, चैप्टर 19 ऑफ लूक, वहाँ पे एक दिन यीशु मसीह यरीहो की ओर जा रहा था और आपको मालूम है, बाइबल में आपने पढ़ा होगा, मैंने भी कई बार बताया है कि जब, जब यीशु मसीह सुबह के समय निकल आते थे लोगों के बीच में, लोगों को परमेश्वर के बारे में बताने के लिए और लोगों की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए, यानी बीमारों को ठीक करने के लिए, उस समय यीशु के पीछे बहुत बड़ी भीड़ लग जाती थी। बल्कि बाइबल में लिखा है कि भीड़ की भीड़ लग जाती थी, यानी छोटी मोटी भीड़ नहीं, सारे पूरा शहर यीशु के पीछे लग जाते थे। उनमें कई किस्म के लोग होते थे, कुछ जिन्होंने यीशु मसीह के कामों को देखा, उसका आनंद लिया, यानी उनके जीवनों में यीशु मसीह ने काम किया है, उनको चंगाइयाँ मिली है, या फिर जिस प्रकार की ज़रूरत उनको उस समय थी वो पूरी हो गई है, इसलिए वो यीशु मसीह के पीछे चल पड़े। ऐसा नहीं कि उन्होंने यीशु मसीह पर विश्वास किया या यीशु मसीह को प्रभु जाना, परमेश्वर माना, लेकिन चल पड़ते थे और उनको अच्छा लगता था कि यीशु मसीह आगे आगे चल रहे और हम यीशु मसीह के पीछे पीछे चल रहे हैं, यीशु मसीह आगे चल रहे हैं और हम पीछे चल रहे हैं, यानी हमारी पहचान जो है आप यीशु मसीह के साथ जुड़ गए। एक महान व्यक्ति, एक महान, एक ब-, बहुत बड़ा गुरु इस संसार में आया है, सतगुरु, सतगुरु के पीछे चल रहे हैं। और कुछ लोग इसलिए चलते थे, वो और भी चमत्कार देखना चाहते थे, और भी चंगाइयाँ देखना चाहते थे। वो देखना चाहते कि लंगड़े कैसे ठीक होते हैं यीशु मसीह के बोलने से, अंधे, अंधों को कैसे आँखें मिलती है, देखना चाहते थे, आनंद लेना चाहते थे। इसलिए नहीं कि सब विश्वास करते थे, इ-, इस तरह भीड़ लग जाती थी। अब उस भीड़ की भीड़ लग लगी, एक इंसान था जो जिसके बारे में सारी दुनिया जानती थी कि ये पापी है, आपको पता ना, दो किस्म के पापी होते हैं। एक पापी जिसके जिसके बारे में सब कुछ, सबको पता है कि ये पापी है, और एक एक पापी जिसके बारे में लोग सोचते नहीं कि ये पापी है, लेकिन है पापी। एक होता है पापी जो सूट बूट में होता है, किसी को दिखाई नहीं देता, और एक होता है कि साधारण कपड़ों में होता है, लोगों को पता है कि ये पापी है। इस पापी की खासियत ये थी कि इसके लिए लिखा है कि ये टैक्स कलेक्टर था, यानी चुंगी लेने वाला था। अब टैक्स कलेक्टर पापी क्यों है? वो इसलिए है कि वो जो टैक्स लेता था वो, आपको पता ना कि उस समय रोम सॉरी इसराइल जो है रोम साम्राज्य के अधीनता में रहा। तो उस समय टैक्स किसको जाता था? रोम में जाता था। यानी रोम की ओर से, रोम की जो रोम में जो सम्राट है उनकी ओर से टैक्स कलेक्टर्स बहुत होते थे और ये सारे यहूदी होते थे। ओके, तो टैक्स जाता है रोम को, लेकिन टैक्स कलेक्टर जो होता था वो टैक्स के ऊपर अपने सर्विस चार्ज भी लेता था। कितने परसेंट? उसको कोई परसेंटेज नहीं होता था, उसकी मर्जी होती थी। इसलिए टैक्स कलेक्टर्स को कोई भी पसंद नहीं करता था और लोगों की नज़र में वो पापी था, महापापी था, लालची और लुटेरा, लूटने वाला। क्योंकि जितना आपका टैक्स है शायद उतना ही वो अपना सर्विस चार्ज भी लेता था। उसकी मर्जी होती थी कि मूड पर होता था। और वो बहुत पैसे वाला होता था, क्योंकि लूट लूट के पैसा बहुत कमाया होता है। बड़े आलिशान मकान में रहता है और अच्छे वस्त्र पहनते हैं और आ, ऐसा एक व्यक्ति को पता चला कि यीशु मसीह आ रहा है, लेकिन बहुत बड़ी भीड़ है। अब वो यीशु मसीह को देखना चाहता था, लेकिन पहचानूँगा कैसे? यीशु मसीह की खासियत ये थी, जब परमेश्वर मनुष्य बन के आए, मनुष्यों के बीच में रहा ना, तो यीशु मसीह को पहचानना थोड़ा सा मुश्किल था। आजकल जो गुरु होते हैं या आप फोटो में देखते हैं, आजकल जो लीडर्स होते हैं उनको आप पहचान सकते हैं, उनके उनके कपड़े अलग किस्म के होते हैं, है ना। लेकिन यीशु मसीह साधारण कपड़े में, जैसे बाकी लोग पहनते थे वैसे कपड़े पहन के निकले, तो यीशु मसीह को पहचानना मुश्किल था। इसलिए जब यीशु मसीह को क्रूस पर अपना जीवन देने का समय आया, तो जिन्होंने यीशु मसीह को पकड़ना चाहा और सलीब पे मारना चाहा, उन्होंने एक व्यक्ति को पैसे दिए, भाई हमें बताओ यीशु मसीह कौन है इनमें से, क्योंकि हम रात को जाके पकड़ेंगे। अगर पब्लिक जहाँ में खड़े होके यीशु मसीह प्रचार कर रहा होता तो पहचानना आसान है कि यही है, बोल रहा है। लेकिन रात को जब अपने चेलों के साथ अकेले होते हैं तो बारह चेले और फिर बाकी और चेले, उनके बीच में इन यीशु मसीह कौन है, सबने एक जैसा कपड़ा पहन रखा है, मतलब लगभग पता नहीं चलता। तो आज हम लीडर्स को पहचान सकते हैं, वो अलग किस्म के पड़े। और यीशु मसीह के सर के वो ऐसे वो लाइट का गोला नहीं था, हेलो नहीं था, जैसे हम लोग सोचते हैं, तस्वीरों में देखते हैं। यानी बाहरी रूप से यीशु मसीह को, परमेश्वर को पहचान नहीं सकते थे आप। जब पर, परमेश्वर अपना काम करना शुरू करता है, और ध्यान रखिए मनुष्य के रूप में तो पहचान सकते हैं। तो ऐसा हो रहा है कि यीशु मसीह चल के आ रहा है और बहुत बड़ी भीड़ है। एक टैक्स कलेक्टर, एक चुंगी लेने वाला, और उसके लिए लिखा है कि उसकी हाइट थोड़ी सी कम थी, वो तो वैसे भी नहीं देख सकता, उसको ऐसे देखना पड़ा तभी पहचानेंगे कैसे। तो उसने सोचा कि यीशु मसीह को एक बार देखना है, एक बार देख तो लूँ, सुना तो बहुत है। वो एक पेड़ के ऊपर चढ़ गया, सिकमोर ट्री, अंग्रेजी में गुलेर का पेड़ लिखा है, और ये एक ऐसा पेड़ है जिसमें कोई चढ़ता नहीं है। वैसे कोई इज्जतदार इंसान उस पेड़ पे नहीं चढ़ता, क्योंकि उस पेड़ का फल कोई खाता नहीं है, सूअरों को दिया जाता है, जानवरों को दिया जाता है। और बिल्कुल गरीब व्यक्ति जिसके पास कुछ भी नहीं है खाने के लिए, वो चढ़ता है उस पेड़ के ऊपर। उसने इस बात की परवाह नहीं की। एनीवे, हम उस बात पर नहीं जाते। वो चढ़ गया और देखने के लिए यीशु मसीह को, और दे-, देखिए बहुत बड़ी भीड़ लगी है और यीशु मसीह जा रहा है। और जब उस पेड़ के नीचे आया, और एक बात और बताता हूँ, जब उसने देखा कि भीड़ आ रही है तो वो लिखा है कि वो आगे दौड़ गया, नहीं मैं थोड़ा सा आगे चला जाता हूँ, किसी पेड़ के ऊपर चढ़ जाता हूँ, ताकि जब यीशु मसीह, अ, भीड़ के साथ आए तो मैं पहचान लूँगा, किसी ना किसी रूप से मुझे पता चलेगा। जब वो या यीशु मसीह कुछ बात करेगा तब पता चलेगा, अच्छा ये है यीशु मसीह। वो पेड़ के ऊपर चढ़ के बैठा, किसी को नहीं पता, क्योंकि वो आगे दौड़ के चला गया था। भीड़ अपने बातों में लगी हुई है और यीशु मसीह चल के आ रहा है। जब वो पेड़ के नीचे आया, यीशु मसीह रुक गया, और इसका नाम जक्कई था, ज़ैकियस अंग्रेजी में। उसको बोला कि नीचे उतराओ। आप क्या देखते हैं? यीशु मसीह ने उसको पहचान लिया, यीशु मसीह ने उसे ढूंढा। पवित्र शास्त्र में इसलिए लिख-, लिखा है कि हमने परमेश्वर को नहीं ढूंढा, उसने हमें ढूंढा है। यूहन्ना का पंद्रह का सोलह में लिखा है, जॉन फिफ्टीन सिक्सटीन, परमेश्वर ने हमें ढूंढा है। इसलिए आपके पास और मेरे पास जिस दिन, जिस तारीख, जिस समय सुसमाचार किसी ने आपको सबसे पहली बार बताया, यानी सुसमाचार से मेरा मतलब यीशु मसीह के बारे में, यीशु मसीह के उस बलिदान के बारे में, जिस तारीख को, जिस दिन, जिस समय को किसी ने भी बताया, वो समय था आपके लिए। उससे पहले बताया होता तो आप विश्वास नहीं करते। वो, वो समय परमेश्वर ने चुना कि आज इस तारीख को, इस समय पे इस व्यक्ति को सुसमाचार बताना है। एक व्यक्ति को परमेश्वर ने नियुक्त किया, उसने आके आपको बताया, और फिर जब आप सुन रहे थे, परमेश्वर ने आप पर अपना अनुग्रह दिया, अपनी करुणा दिखाया कि आपको परमेश्वर ने विश्वास दिया, आपने विश्वास कर लिया। बहुत आसानी से आप, आप पलट के सोचिए कितनी आसानी से आपने उस सुसमाचार पर विश्वास किया। क्यों? क्योंकि वो आपका अपना विश्वास नहीं था, वो परमेश्वर ने आपको दिया।
परमेश्वर ने इतनी करुणा दिखाई। जैसे अभी हमने एक अंग्रेजी गीत में गाया ना कि वो परमेश्वर की करुणा जो है आपकी ओर बह चली, उसका अनुग्रह जो है बहुत ज़्यादा अनुग्रह आपकी ओर बह चली। परमेश्वर ने ढूंढा, एक एक व्यक्ति को वो ढूंढता है और फिर बताता है। परमेश्वर आपको और मुझको चुनता है। तो जिसने मुझे चुना, जिसने आपको चुना, क्या जरूरत थी परमेश्वर को? क्योंकि वो हमसे प्यार करता है। उस भीड़ में मुझे उसने ढूंढ के निकाला। उस भीड़ में बहुत सारे लोग पीछे लगे हुए थे, बहुत सारे लोग आगे भी चल रहे थे, लेकिन उस भीड़ में यीशु मसीह का ध्यान उस व्यक्ति पर गया जो पेड़ में चढ़ के अकेले बैठा हुआ था। वो यीशु मसीह को ढूंढ नहीं रहा था, सिर्फ देखना चाहता था, लेकिन यीशु मसीह को मालूम था उसके, उसके बारे में, उसका हृदय मालूम था और उस, उसको चुन लिया और उसको बोला नीचे आ जाओ। यूहन्ना का पांचवा अध्याय में, जॉन चैप्टर फाइव, एक जगह के विषय में बात है। यरूशलेम मंदिर के पास, परमेश्वर के उस आराधनालय के पास एक कुंड है, वहां पे बहुत सारे बीमार लोग पड़े रहते थे। और वहां लिखा है कि आप चाहे तो खोल के देख सकते हैं, जॉन चैप्टर फाइव, यूहन्ना का पांच, उसमें लिखा है कि वहां पर बहुत सारे बीमार लोग पड़े रहते थे, लूले लंगड़े अंधे, सब किस्म के बीमार लोग वहां पाए जाते थे। अगर बीमारी के बारे में स्टडी करना तो वहां जाना काफ़ी था, क्योंकि हर किस्म की बीमारी वहां आपको दिखाई देती है। और उन लोगों के लिए लिखा है कि एक परमेश्वर का एक नियुक्त समय होता है जब वो पानी हिला जाता है और जो पहले उसमें उतर जाता है वो ठीक हो जाता था। और बहुत सारे लोग आके ठीक हो गए, बहुत सारे लोग आ-, ये यीशु मसीह के आने के पहले की बात बता रहा हूँ, ये काफ़ी सालों से वहाँ चल रहा था। परमेश्वर ने हमेशा लोगों को चंगा रखना पसंद किया है, इसलिए प्रबंध रखा है, लोग ठीक हो जाते थे। और यीशु मसीह के यानी परमेश्वर के मनुष्य के रूप में प्रकट होने से चार सौ साल तक परमेश्वर की ओर से बोलने वाला कोई नहीं था इसराइल के इतिहास में। लेकिन परमेश्वर ने एक इंतजाम कर रहा था, कर रखा था कि लोग बीमार ना रहे, इसलिए हर बीमार व्यक्ति वहां आके ठीक होता था। अब एक बीमार व्यक्ति था, वो अड़तीस साल से बीमार था और कुछ चल नहीं सकता था। जिसका मतलब उसके परिवार के किसी जन ने उसको लाके वहां पे छोड़ दिया होगा, वो साथ बैठा नहीं रहा दो तीन दिन, जैसे पानी हिले और मैं उसको उतार दूं। और यीशु मसीह जब वहां से निकल रहा था, ध्यान रखिए वहां पे बहुत सारे लोग बीमार थे, बहुत सारे बीमार लोग थे। यीशु मसीह ने उस व्यक्ति से पूछा, क्या तू ठीक होना चाहता है? और बाकियों से क्यों नहीं पूछा? क्योंकि वहां पर और कोई ऐसा नहीं था जो अड़तीस साल से बीमार, बीमारी दशा में वहां पे, वहां पे रहा हो, क्योंकि बाकी सब लोग आते थे, ठीक होकर चले जाते थे। ये अड़तीस साल से वहां, वहां पे था। और पवित्र शास्त्र में बहुत सरल रीति से लिखा है कि यीशु मसीह जानता था, यीशु मसीह जानता था कि ये बहुत लंबे समय से यहां पर है।
और उससे पूछा, तू ठीक होना चाहता है? परमेश्वर, उसने कहा कि बात यह है कि मैं ठीक, मतलब उसने ये नहीं कहा कि मैं ठीक होना चाहता हूँ, लेकिन उसके जवाब में ये बात साफ रीति से हमें पता चलता है कि उसने कहा कि इससे पहले कि मैं पहुँच जाऊँ कोई और पहुँच जाता है और मेरी सहायता करने के लिए कोई नहीं है, यानी मैं ठीक होना चाहता हूँ, अड़तीस साल से इसलिए तो इंतजार कर रहा हूँ। और यीशु मसीह ने उस व्यक्ति को ढूंढ के निकाला ना। हर व्यक्ति को परमेश्वर ढूंढ के निकालता है, उसके पास सुसमाचार पहुंचाता है और फिर विश्वास देता है। ये हो गई हमारी बीती बातें हमारे लिए, हम, हमें से जितनों ने विश्वास किया। अब वर्तमान की बात करते हैं। जिस परमेश्वर ने इस तरह हमें चुन लिया, इस तरह हमें ढूंढ के निकाला, हमारे लिए एक व्यक्ति को चुना कि भाई जाके इसको बताओ, और फिर, फिर जब उसने बताया, उस व्यक्ति ने हमें सुसमाचार सुनाया, तो हमने विश्वास किया। विश्वास करने के बाद की जो जिंदगी है अनंत जीवन तक, यानी <coughs> एक्सक्यूज मी, यीशु मसीह का बादलों में प्रकट होने या हमें प्रभु में सो जाने का जो समय, उस समय तक की ज़िंदगी की बात कर रहा हूँ कि जिस परमेश्वर ने इतना प्रेम किया, उस प्रेम को समझना इतना आसान नहीं है, इसलिए इतनी सारी बातें मैंने आपको बताई। थोड़ा बहुत समझ आता है कि ये वो नहीं है, ये प्यार वो नहीं है जो इतना कहने से ख़त्म हो जाता है या समझ आता है कि परमेश्वर ने हमसे इतना प्रेम किया कि मनुष्य बन के संसार में आया और क्रूस पर अपना जीवन दिया। ये प्यार बहुत गहरा है, बहुत गहरा प्यार है। परमेश्वर ने क्या-क्या नहीं किया हमारे लिए। परमेश्वर चाहे तो ऐसा कर सकता था ना कि पृथ्वी पर मनुष्य बन के आया परमेश्वर का पुत्र, यानी परमेश्वर की पर्सनालिटी में, व्यक्तित्व में तीन पहलू है, पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा। पुत्र बोला, पुत्र को बोला कि पुत्र को यह पुत्र को यह असाइनमेंट मिला कि मैं मनुष्य बन के आऊँ, आया, क्रूस पर जीवन दिया। उसके बाद परमेश्वर कहता है कि अब जो विश्वास करेगा वो उसको मिलेगा फायदा, जो विश्वास नहीं करेगा वो नाश हो जाएगा। ठीक है, मैंने जो काम किया सबको पता है, इतिहास में भी है। नहीं, परमेश्वर ने ऐसा नहीं किया, या परमेश्वर ने ऐसा भी ऐसा भी नहीं किया चलो बाइबल में लिख देते हैं, अब जो बाइबल पढ़ेगा वो वो उसको पता चलेगा, जो बाइबल नहीं पढ़ेगा उसको नहीं पता चलेगा। नहीं, परमेश्वर ने एक एक व्यक्ति के लिए एक दूत यानी एक मैसेंजर चुना और भेजा। हर देश में, हर भाषा बोलने वालों के बीच में एक मैसेंजर को हमेशा परमेश्वर ने चुना है और भेजा है ताकि हम तक ये मैसेज, ये संदेश पहुंच जाए।
तो मैसेंजर जो है, हम सोचते हैं कि अभी नया आविष्कार हुआ है, मैसेंजर बहुत पुराना है। परमेश्वर का मैसेंजर कितने सालों से चल रहा है, मैसेज आता आता जाता है और परमेश्वर ने ये मैसेज, ये संदेश हमें दिया और हमने विश्वास किया। कित, पर देखा जाए तो परमेश्वर ने कितनी मेहनत करी हमारे लिए, हमारे लिए कितना आसान बनाया। तो जिस परमेश्वर ने ये सब कुछ हमारे लिए किया, वो आगे की जिंदगी में भी हमारे लिए सब कुछ नहीं करेगा। और इसका सवाल, इस सवाल का जवाब आपके पास होना चाहिए। और जब ये बात समझ आती ना कि परमेश्वर हमारे लिए सब कुछ करेगा जो हमें चाहिए, हमारे लिए, इसको कहते हैं विश्वास। विश्वास हम ज़्यादातर आज के युग में विश्वास को गलत रीति से पेश किया जाता है। ये हमें सिखाया जाता है कि ज़्यादातर आपने सुना भी होगा कि परमेश्वर से कुछ पाने के लिए, कुछ हासिल करने के लिए विश्वास चाहिए। अगर कुछ नहीं मिल रहा है तो विश्वास नहीं है आपके पास। तो हम विश्वास, विश्वास, विश्वास के चक्कर में रहते हैं। विश्वास वो नहीं है जो जिसके द्वारा परमेश्वर से कुछ हमें मिलता है। विश्वास परमेश्वर के नेचर पर, परमेश्वर का जो, परमेश्वर की जो फितरत है उस पर भरोसा करना होता है। अगर आपको परमेश्वर की फितरत मालूम है तो आप उस पर विश्वास कर सकते हैं, उस पर भरोसा कर सकते हैं। अगर उस पर आपका भरोसा है तो हर चीज़ जो आपको चाहिए उसके लिए आप विश्वास कर सकेंगे। परमेश्वर पर भरोसा यूँ ही नहीं आता, मेहनत करने से नहीं आता, पवित्र शास्त्र पढ़ने से आता है, आता है क्योंकि पवित्र शास्त्र का अध्ययन से आप परमेश्वर को पहचानना शुरू करते हैं। इसलिए पतरस की इस पुस्तक में लिखा है, दूसरा पतरस तीन का नौ, सेकंड पीटर थ्री नाइन लिखा है कि उसकी पहचान में बढ़ो। उसको पहचानने के लिए इस पुस्तक को पढ़ना जरूरी है। इसका अध्ययन के द्वारा जब पवित्र आत्मा, हर बार जब आप अध्ययन करते हैं, हर बार जब आप किस इस किताब को खोल के पढ़ते हैं, पवित्र आत्मा आपकी सहायता करता है, आपसे बात करता है और उससे आपका भरोसा या विश्वास परमेश्वर पर आता है, दृढ़ हो जाता है वो विश्वास। जब वो विश्वास दृढ़ है, आप सबसे मुश्किल चीजों के लिए परमेश्वर पर विश्वास कर सकते हैं। कैसे? कि जिस परमेश्वर ने मुझसे इतना प्रेम किया, इतना प्यार किया कि यीशु मसीह को मेरे लिए भेजा। ध्यान रखिए, हम बाइबल में अक्सर ऐसा पढ़ता ना कि पूरी मानव जाति के लिए परमेश्वर ने संसार से इतना प्रेम किया, लेकिन मैंने आपको क्या दिखाया, ऐसा नहीं कि आप भीड़ में खो जाते हैं। परमेश्वर की नज़र में आप हजारों लाखों लोगों के बीच में एक फेसलेस इंसान नहीं है। आपका चेहरा परमेश्वर के सामने है, आपको व्यक्तिगत रीति से परमेश्वर जानता है।
आप हिंदुस्तान में जहाँ इतने सारे लोग हैं, उनमें से इतने सारे विश्वासी हैं, उनमें से एक विश्वासी नहीं है। आप परमेश्वर के लिए अनमोल है। परमेश्वर आपको बहुत बड़ा मूल्य देता है। आपकी परवाह इसलिए वो करता है। जिसने आपको ढूँढने के लिए, आपको ढूंढ के आप तक मैसेज, संदेश पहुँचाने के लिए मेहनत किया, एक व्यक्ति को चुना, उसको बोला कि इसको जाके सुसमाचार सुनाओ, फिर आपने सुना, फिर आपको विश्वास दिया, वो परमेश्वर आपको पर्सनली व्यक्तिगत रीति से जानता है। आपका पवित्र शास्त्र में लिखा है कि मैं तेरा नाम जानता हूँ। परमेश्वर को पता है आपको। हम कहते हैं ना, by name he knows you. तो वो परमेश्वर आपके लिए बाकी सब कुछ नहीं करेगा, इसका जवाब हमारे पास होना चाहिए। इसके लिए हमें क्या करना होगा? इस पवित्र शास्त्र का अध्ययन करना चाहिए। तब पवित्र आत्मा, मैं हर एक बच्चे से कहता हूँ जो परमेश्वर के हैं, अगर जब आपने विश्वास किया, आपको परमेश्वर ने एक बहुत बड़ा गिफ्ट दिया है, बहुत बड़ा दान दिया है, वो है पवित्र आत्मा। परमेश्वर ने परमेश्वर का अपना आत्मा आपको दिया है ताकि आपके संग रहकर, आपके साथ साथ रहकर, और इस गिफ्ट में खासियत है, ये कभी वापस नहीं लिया जाता। परमेश्वर कभी भी इस गिफ्ट को वापस नहीं लेगा, हमेशा परमानेंटली आपके साथ है, आपके साथ रहकर आपकी सहायता करने के लिए परमेश्वर आपसे बात करता रहता है। इसका अनुभव भी आपको मिलेगा। मैं नए लोगों से कह रहा हूँ, पुराने लोगों को तो मालूम ही है। तो वो परमेश्वर आपकी ज़िंदगी में जो भी आपको चाहिए, और जब मैं कहता हूँ ना जो भी आपको चाहिए, हमारे, हमारा ध्यान हमेशा मटेरियल चीज़ों की तरफ जाता है, लेकिन उसके अलावा बहुत सारी ज़रूरतें हैं हमारे जीवन में। क्या परमेश्वर हर एक ज़रूरत को पूरा नहीं करेगा? इसका जवाब आपको मैं नहीं दे रहा हूँ, आपको अब तक मिल चुका होगा। और ये बुनियादी बातें हैं, नए और पुराने लोग दोनों के लिए मैं कह रहा हूँ। मसीही जीवन की, यीशु मसीह पर विश्वास करने के बाद जो ज़िंदगी है, उस ज़िंदगी की बुनियादी बातें हैं ये। जिस परमेश्वर ने हमसे इतना प्रेम किया, वो बाकी वस्तुएँ हमारे लिए नहीं, नहीं करेगा। और यहाँ पर हम रुक जाते हैं, इसी सवाल पर ही रुक जाते हैं, जवाब आपको मिल चुका होगा। परमेश्वर की आशीष आप सभी लोगों के साथ बनी रहे।